हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी Teenager Skincare Routine जो बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली है, नेचुरल है और इजीली आप लोग फॉलो कर सकते हो। First step morning skin care routine, उसके लिए फेस को क्लीन करना है, क्लीन जेंटल Facewash से ही करना है। सो, यहाँ पे मैंने कुछ ऑप्शन दे दिया है, स्किन के टाइप के हिसाब से पिक कर लेना। मैं यहाँ पे क्लियर एंड क्लीन का Facewash यूज़ कर रही हूँ, एक्ने पोर स्किन के लिए बहुत अच्छा है और बजट फ्रेंडली भी है, तो यूज़ कर सकते हो। Step number two, toning. Toning का भी मैंने ऑप्शन दे दिया है, जो भी आपको बजट में अलाउ करे आप पिक करके यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैं रोज़ वाटर यूज़ कर रही हूँ। फ्रिज में रखने के बाद स्किन बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है, कूल करता है एंड बहुत अच्छे से नेचुरल ग्लो भी देता है। स्टेप नंबर थ्री, Moisturiser. आपको जो भी ठीक लगे कोई सा भी Moisturiser आप पिक करके आप अप्लाई कर सकते हो। एंड मैं तो आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि टीनेज में जब आप हो तो अभी आप जेल बेस या फिर आप थोड़ा सा लाइट वेट Moisturiser यूज़ करो तो वो स्किन के लिए अच्छा होता है। तो उससे क्या होगा, एक्ने नहीं होगा। एंड यहाँ पे मैं Sunscreen का ऑप्शन ज़्यादा नहीं दे रही हूँ क्योंकि कुछ दिन पहले ही जस्ट मैंने Sunscreen बहुत सारा मैंने ऑप्शन दिया है, वीडियो नहीं देखे हो तो वीडियो जाके देख लो। सो, यहाँ पे मैं डायरेक्ट Sunscreen अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि मेरा स्किन ऑयली प्रो स्किन है, तो मेरा स्किन में ज़्यादा नीड नहीं होता है Moisturiser का, एटलीस्ट मॉर्निंग टाइम पे। इसलिए मैं Moisturiser की जगह मैं डायरेक्ट Facewash करके मैं लगाती हूँ Sunscreen, इससे ही मेरा स्किन बहुत ज़्यादा हाइड्रेट रहता है। सो इतना ही काफ़ी होता है। एंड लिप के लिए भी मैंने कुछ ऑप्शन दे दिया है, आप ब्रोलिंग लगा सकते हो, वैसलीन लगा सकते हो, या फिर एक दो ऑप्शन भी मैंने दे दिया है वो भी आप यूज़ कर सकते हो। That's it. Boroline apply कर लो, वैसलीन अप्लाई कर लो, लिप का भी केयर हो गया, फेस का हो गया, एवरीथिंग इज डन। इतना ही काफ़ी हो गया है आपका मॉर्निंग Skincare Routine. अब आप गुड टू गो, कॉलेज जाओ, स्कूल जाओ। एंड इसके बाद आपका दिल आपको कितना मेकअप करना है नहीं करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, पर मॉर्निंग का जो स्किन केयर है इतना ही काफ़ी है, इससे ज़्यादा और कुछ नीड नहीं है। नेक्स्ट है हेयर केयर। टीनेज में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है हेयर में, क्योंकि दिन भर स्कूल में कॉलेज में रहने से हेयर बहुत ज़्यादा हमारे इचिंग होता है, क्योंकि स्वेटिंग ज़्यादा होता है एंड हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई और रफ रहता है। एंड साथ ही साथ में दिल भी नहीं करता है ज़्यादा कुछ करने का। तो यहाँ पे मैं ईजी सा एक रेमेडी दिखा रही हूँ, ये यूज़ करना सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और यहाँ पे आप मस्टर्ड ऑयल मत लेना, कोकोनट ऑयल ही ले लेना। एंड उसके बाद रोज़मेरी एसेंस ले लेना एंड यहाँ पे लेमन का जूस ले लेना। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना।
रोज़मेरी एसेंस जो है वो भी बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल में मिल जाता है, तो वो आप ज़रूर यूज़ करना। एंड अच्छे से तीनों को मिक्स करने के बाद अच्छे से अपने हेयर पे अप्लाई करना है। इतना अच्छे से इसको मसाज करो, रिलीफ मिलेगा, हेयर फॉल आपका जो हो रहा है वो भी रिड्यूस होगा, आपका डैंड्रफ भी रिड्यूस होगा एंड जो ईचीनेस रहता है एक, वो आपका बहुत अच्छे से एकदम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि ये मेरे को बहुत ज़्यादा हेल्प किया है। ड्राई भी रहता है हेयर, फ्रीजी रहता है, डैमेज रहता है, एकदम कड़कपन जो आ जाता है एक बार हेयर पे, वो सारी चीज़ भी इससे बहुत अच्छे से रिड्यूस हो जाता है। इसको एक से दो घंटा रखना, इसको वीक में एक से दो दिन इसको फॉलो करना। जब आपका स्कूल और कॉलेज ऑफ रहे उसी दिन ही आप ये चीज़ को फॉलो कर लेना, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एंड बहुत सिंपल भी है तो इजीली आप फॉलो भी कर सकते हो, ज़्यादा तामझाम भी नहीं है। एंड उसके बाद शैम्पू कर लो। शैम्पू का ऑप्शन भी मैं दे दे रही हूँ यहाँ पे स्क्रीन में, हंड्रेड रुपीज़ के अंदर आपका हेयर का जो भी टाइप है उस हिसाब से आप कर लेना। उसके बाद अच्छे से अपने हेयर को क्लीन करना एंड अच्छे से पानी से बहुत सही से उसको क्लीन करना, ताकि कुछ भी ना रहे आपके हेयर पे, ना कंडीशनर ना शैम्पू। एंड उसके बाद अपने हेयर को टॉवल में, तो कोई सा भी टॉवल मत यूज़ करो, fibre micro fibre towel use करो, वो नहीं है कोई बात नहीं है। मम्मी का जो पुराना जो कपड़ा होता है, वो कपड़ा जो कॉटन का होता है, उसी से भी अपने हेयर को अच्छे से आप जो भी एक्सेस वाटर रहता है वो सोक कर लो। एंड उसके बाद भी सीरम का भी मैं कुछ ऑप्शन दे दूँगी यहाँ पे, आप सीरम भी अप्लाई कर लेना। मैं तो फ़िलहाल लॉरियल का ही करती हूँ क्योंकि पहले से मैंने रखा हुआ है और वही मैं कर रही हूँ। सो सीरम को अच्छे से अपने लेंथ पे लगाना, कभी भी स्कैल्प में मत लगाना, नहीं तो हेयर फॉल भी होगा, डैंड्रफ भी होगा। स्कैल्प में आपका सीरम नहीं जाना चाहिए, लेंथ में अच्छे से सीरम को लगा लो, इससे आपका फ्रीजीनेस चला जाएगा, ड्राइनेस भी चला जाएगा और आपका हेयर का केयर हो गया, हेल्दी हेयर। सो इतना काफ़ी है। नेक्स्ट है एक्ने और पिंपल ट्रीटमेंट। टीनेज में बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, हम सबको ही फेस करते हैं। तो टीनेज में जब एक्ने और पिंपल जब होता है तभी से स्किन केयर करना शुरू कर देना चाहिए, ताकि ज़्यादा बढ़े ना और ज़्यादा पिंपल के वजह से हमारे एक्ने मार्क्स भी ना हो। तो यहाँ पे मैं एलोवेरा प्लांट से एलोवेरा ले रही हूँ। आपके पास अगर एलोवेरा प्लांट नहीं है कोई बात नहीं है, मार्केट में बहुत अच्छा से एलोवेरा जेल भी है, उसको भी आप लगा सकते हो। एलोवेरा जेल एक्ने और ब्लेमिश को रिड्यूस करता है। एलोवेरा जेल लगाने से जो सनबर्न हो जाता है वो भी रिमूव होता है। एलोवेरा जेल यूज़ करने से एक्ने का जो मार्क रहता है वो भी बहुत अच्छे से फेड हो जाता है।
एलोवेरा जेल लगाने से आपकी स्किन बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाता है तो उसको भी बहुत अच्छे सूद करता है। एलोवेरा जेल में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भी है और एलोवेरा जेल स्किन के लिए, ऑयली स्किन के लिए, एक्ने प्रो स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। पर एलोवेरा जेल में यहाँ पे मैं टर्मरिक ऐड किया है। ये किचन टर्मरिक नहीं है, ऑयल टर्मरिक है जो इजीली मिल जाता है और स्किन को ब्राइट करने में, एक्ने को फाइट करने में एंड पिंपल्स को रिड्यूस करने के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो आप इसको यूज़ करो, बहुत ही इफेक्टिव है एंड बहुत ही क्विकली रिजल्ट भी देता है। तो आप लोग यूज़ करना, कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि कैसा रहा। नेक्स्ट है white heads, black heads. Teenage में ज़्यादा दिखने मिलता है इसीलिए क्योंकि हम लोग लॉन्ग टाइम स्कूल में, कॉलेज में जब रहते हैं तो ऐसा तो नहीं है कि हम लोग बहुत ही क्विक क्विक स्किन को क्लीन कर रहे हैं। लॉन्ग टाइम तक हमारे स्किन क्लीन नहीं रहता है तो ऑयली ज़्यादा हो जाता है, डस्ट भी रहता है, तो वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स ये सारी चीज़ प्रॉब्लम दिखने मिलता है। मंथ में दो बार आप नो स्ट्रिप लगा के भी क्लीन कर सकते हो, पर थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है। तो यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ चारकोल पीलिंग, ये बहुत ही सस्ता पड़ जाएगा टीनेज के लिए, पॉकेट फ्रेंडली भी है। सो इसको आप यूज़ कर सकते हो, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसको मैंने पहले भी यूज़ किया है। इससे आपका जो वाइट हेड्स रहता है, ब्लैक हेड्स रहता है, वो तो रिमूव होता ही है, उसके साथ साथ जो डेड सेल भी रहता है एंड स्किन में जो थोड़ा बहुत जो हमारे जो टैन रहता है, थोड़ा डलनेस रहता है, उसको भी बहुत अच्छे से क्लीन करता है। स्किन बहुत से फ्रेश लगता है एंड इसका जो फ्रेगरेंस है बहुत ही अच्छा है और ये बहुत ही कूलिंग इफेक्ट देता है। चारकोल तो स्किन के लिए अच्छा होता ही है। उसके बाद जब ये ड्राई हो जाता है, इसको अच्छे से खींच के निकाल लो। फेस को पूरा पिल ऑफ करने के बाद मेरा स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है, बहुत ज़्यादा ब्राइट दिख रहा है। जो डेड सेल था, जो मेरा वाइट हेड ब्लैक हेड्स था, वो भी रिमूव हो गया है। सो Teenager के लिए ये मस्ट हैव है, आप लोग ज़रूर यूज़ करना क्योंकि बजट फ्रेंडली है और बहुत काम का है। नेक्स्ट है सनटैन। स्कूल कॉलेज जाएंगे तो सनटैन तो होना ही है। तो रिसेंटली मैंने लाइट अप का डिटैन ये मास्क मैंने लगाया था, ये मुझे अच्छा लगा क्योंकि ये इंस्टेंट स्किन को कूल करता है, हाइड्रेट करता है, ब्राइट भी करता है और इंस्टेंट जो टैन रहता है उसको भी रिमूव करता है। एंड जो लोग बहुत ज़्यादा आलसी है, उतना ज़्यादा उसको ये तामझाम करना पसंद नहीं है, वो लोग तो इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे तो अच्छा लगा, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोगों को दिल करे तो आप लोग लगा सकते हो। ये प्रोडक्ट 500 में आता है, इसका रिजल्ट अच्छा है, तो इसीलिए ही मैंने आप लोगों के साथ SHARE किया।
नेक्स्ट है फेस सेविंग। टीनेज में खुद को ग्रूम रखना, नीट एंड क्लीन रखना एंड विदाउट मेकअप खुद को अट्रैक्टिव दिखाना, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फेस सेविंग, क्योंकि फेस अगर क्लीन दिखेगा विदाउट मेकअप भी आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख सकते हो। एंड फेस अगर आपका क्लीन रहता है, सेविंग करके रखते हो, तो जो भी प्रोडक्ट आप यूज़ करते हो बहुत अच्छे से स्किन में पेनिट्रेट होता है, बहुत अच्छे से आपका स्किन भी हाइड्रेट रहता है, क्योंकि आप कुछ भी लगाते हो तो डायरेक्ट आपके स्किन में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होता है। जब भी आप फेस को क्लीन करो, पहले सेविंग करने से पहले फेस को क्लीन करो, उसके बाद एलोवेरा जेल या फिर Moisturiser कुछ भी जो आपको कंफर्टेबल लगे या फिर कोई भी फेस ऑयल आप अप्लाई करो, उसके बाद अच्छे से फेस को सेव कर लो। उसके बाद आफ्टर आपका जो केयर होगा Moisturiser या फिर एलोवेरा जेल लगा लो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको स्किप मत करना। और मैं बहुत टाइम से शूट कर रही थी तो मेरा बिल्ला भी मेरे पास आया है, तो उसको मैं थोड़ा सा अटेंशन दे रही हूँ, क्योंकि घर पे अभी कोई नहीं है, मेरा डॉग नहीं है, क्योंकि डॉग मेरा पेट हाउस में है, क्योंकि रमज़ान है तो वन मंथ वो पेट हाउस में ही रहता है। नेक्स्ट है pigmentation, dark spot, sun tan, body tan. तो ये सारे चीज़ तो हम लोग फेस करते हैं टीनेज से ही, तो इसको अगर टीनेज से ही टेक केयर करना शुरू करेंगे तो आगे जाके ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है। तो उसके लिए चाहिए ग्रीन मूंग का दाल। तो इसको अच्छे से ग्राइंडर में पूरा पाउडर बना लेंगे। मैं थोड़ा सा ज़्यादा बना के रख रही हूँ, आप लोग भी रख सकते हो, तो बार बार बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यहाँ पे मैं फेस और बॉडी में यूज़ करूँगी तो उसके अकॉर्डिंग मैं ले रही हूँ, आप लोगों को जितना क्वांटिटी में चाहिए वो आप ले सकते हो। उसके बाद दही ऐड करेंगे। यहाँ पे वाइल्ड टर्मरिक, ये फेस एंड बॉडी के लिए मैं यूज़ करती हूँ। उसके बाद ये फेस पे बॉडी पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। मैं ये सारे चीज़ रूम पे कर रही हूँ क्योंकि मेरा एक पार्सल आने वाला था, डिलीवरी बॉय बार बार फ़ोन कर रहा था, इसलिए मुझे वॉशरूम से बाहर आना पड़ा। इसका जो फार्मूला है ये पूरा पिगमेंटेशन को पूरा अच्छे से रिमूव करता है। थोड़ा सा टाइम लेता है क्योंकि कोई भी होम रेमेडीज़ जो नेचुरल होता है तो वो थोड़ा सा वक्त लेता है, पर बहुत अच्छे से आपका पिगमेंटेशन को रिमूव करता है। और इसका छोटा छोटा जो दाना रहता है इससे डेड सेल बहुत अच्छे से रिमूव होता है, फेस का होता है, बॉडी का होता है, जो सनटैन रहता है वो भी बहुत अच्छे से रिड्यूस होता है, क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट है एंड बहुत ज़्यादा स्किन को ब्राइट करने में हेल्प करता है। मेरा स्किन को काफ़ी लाइट किया है, काफ़ी ब्राइट किया है ये फेस मास्क ने, तो आप लोग यूज़ कर सकते हो। इसे 10 से 15 मिनट रखना, उसके बाद ये हल्के हाथ से आप फेस में अच्छे से रब करना, इससे आपका डेड सेल भी रिमूव होगा, सन टैन भी रिमूव होगा, पिगमेंटेशन भी लाइट होगा। और साथ ही साथ में आपको कोई भी मार्केट में स्क्रबर की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि सारे चीज़ ये ही कर रहा है। आप बॉडी में भी यूज़ कर पा रहे हो और अपने फेस को भी यूज़ कर पा रहे हो। सो ये दोनों चीज़ में ही आप इस्तेमाल कर सकते हो।
पूरा पैक जब आप रिमूव कर लोगे खुद फील कर पाओगे कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो गया स्किन और कितना ज़्यादा क्लीन और ब्राइट लगेगा। सो ये एक्सपीरियंस खुद करना, उसके बाद कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, हाईली रिकमेंड करूँगी, ट्राई करना। नेक्स्ट है बैलेंस डाइट। जब तक आप एक हेल्दी डाइट नहीं लोगे, चाहे कुछ भी लगा लो, आपके स्किन हेल्दी एंड ग्लोइंग नहीं दिखेगा। तो डाइट पे फोकस करो, ज़्यादा प्रोडक्ट के लिए मामा पापा को जिद मत करो, अच्छा अच्छा हेल्दी फूड खाओ और स्किन को हेल्दी एंड ग्लोइंग रखो। नेक्स्ट है नाइट SKINCARE ROUTINE। पहले स्किन को क्लीन कर लेंगे, उसके बाद टोनिंग करेंगे, टोनर कोई सा भी यूज़ कर लो, उसके बाद मॉइस्चराइजिंग करेंगे। पर Moisturiser में मैं हाईली रिकमेंड करूंगी पॉन्ड्स का लाइट वेट Moisturiser यूज़ कर लो। ये बहुत ही लाइट वेट है, इसमें हाइलुरोनिक एसिड भी है और विटामिन ई है, जिससे आपको बहुत अच्छे से ग्लो भी मिलता है स्किन में, स्किन को हाइड्रेट भी रखता है और बहुत लाइट वेट भी है। और भी अगर कुछ चाहिए सीरम में तो मैंने स्किन में दे दिया है, आप वो परचेस कर सकते हो, हंड्रेड रुपीज़ के अंदर ही है, अच्छा ही है, अमेज़न में मिल जाता है। इसके बाद आपका लास्ट स्टेप रहेगा वो है Lip Balm. कोई सा भी Lip Balm आप यूज़ कर लो जो भी आपके पास अवेलेबल होगा। दैट्स इट। नाइट के लिए इतना काफ़ी है। इतना अगर आप SKINCARE फॉलो कर लोगे तो अपने स्किन बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा, ग्लोई रहेगा, क्योंकि टीनेज टाइम पे इससे ज़्यादा कुछ और ज़रूरत नहीं होता है। आपकी स्किन नेचुरली बहुत ज़्यादा हेल्दी और अच्छा होता है, तो डाइट पे फोकस रखो और इतना SKINCARE काफ़ी होता है। उसके बाद बॉडी केयर, तो बॉडी के लिए मैं हाईली रिकमेंड करूँगी जॉनसन बेबी ऑयल। इससे अच्छा और क्या ही हो सकता है, टीनेज के लिए परफेक्ट है, क्योंकि बॉडी लोशन वगैरह में आपको पैसा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बॉडी ऑयल ले लो, ये नॉन स्टिकी भी होता है और ये बहुत अच्छा होता है टीनेज के लिए। तो आप नहाने के बाद या फिर रात में आप जब स्किन कर रहे हो तो ये लगा के आप सो जाओ। और एक चीज़ मैं बोलूँगी, हर कोई का टाइमिंग अलग रहता है SKINCARE का, या फिर कोई भी जैसे स्कूल का टाइमिंग, कॉलेज का टाइमिंग। मैं जब अपने टीनेज में रहती थी तो मैं स्कूल से आने के बाद नहाती थी, क्योंकि स्कूल में पॉल्यूशन इतना रहता था, धूल मिट्टी रहता था, तो उससे मैं घर पे आके फ्रेश होके अपना हर एक चीज़ करती थी, तो वो बेटर रहता था। आप लोग अपने हिसाब से करना। सो गाइज़, आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। मैंने कोशिश किया है कि आप लोगों के लिए मैं एकदम बजट फ्रेंडली एक वीडियो बनाऊं ताकि हर कोई इसको फॉलो कर सके। एंड आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो मेरी बहनों अपने दोस्तों के साथ भी SHARE करो ताकि उन लोगों को भी हेल्प मिल सके। एंड फिर मैं मिलूंगी मेरा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, अपना ख्याल रखो, बहुत सारा प्यार, लव यू, बाय।